आरजेनी नेता तेजस्वी यादव ने उत्तर प्रदेश विधानसभा चनाव में समाजवादी पार्टी की शांदार जीत और साथी अखिलेश यादव के मुख्यमंत्री बनने पर भविश्यवानी कर दी है बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष के भूमी का निभा रहे तेजस्वी यादव अखिलेश यादव के साथ वैचारिक समानता और पारिवारिक संबंद रखते हैं अखिलेश यादव के परिवार में तेजस्वी यादव की बहन की शादी हुई है सपा और आरजेडी दोनों का ही बोट आधार मुख्य रूप से ओबेसी और मुस्लिम समुदाय है अब तेजस्वे यादव ने यूपी चनावी नतीजों पर अपनी राय रखते हुए कहा मुझे लगता है कि ये उत्तरप्रदेश में एक तरफा मुकाबला है लोगों ने योगी आदित्यनाथ और भाजपा को सत्ता से बाहर करने अखिलेश यादव और सपा को वापस लाने का फैसला किया है भाजपा साल 2017 में सत्ता पर काबिज हुई थी 300 से ज्यादा सीटे जीती थी लेकिन इस बार यूपी की जनता अखिलेश यादव को एक तरफा समर्थन दे रही है साफ साफ तेजस्वी यादव ने ये कह दिया है कि इस बार के विधानसभा चुनावों में अखिलेश यादव की पार्टी जीत रही है यूपी में पूरी तरह से समाजवादी पार्टी की जीत होगी समाजवादी पार्टी एक तरफा इस मुकाबले में जीत जाएगी खेर आपको बता दे 10 मार्च को चनावी नतीजे आएंगे और तब पता चल जाएगा तेजस्वी यादव की भविश्यवानी सच होती है या नहीं नेक्स्ट नाइन न्यूस नेशन की रिपोर्ट